इस वक्त की अहम तस्वीर, एक्सक्लूसिवली तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं कन्याकुमारी से। ये जैसे कि जिक्र बार बार आ रहा था कि साधना में लीन है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीरें अपने आप में बेहद खास, सातवां चरण। लेकिन बीजेपी एनडीए बस यही दुआ कर रहा है कि एक बार फिर से मोदी सरकार, सिंहासन पर बैठे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। लेकिन ये तस्वीर बेहद खास, जरा देखिए, माला जपते हुए साधना में लीन, और ये बेहद खास तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की।
बिल्कुल, ये तस्वीरें सबसे पहले फर्स्ट इंडिया पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ध्यान मुद्रा में नजर आ रहे हैं और ये 45 घंटे का ध्यान आज शाम तक समाप्त हो जाएगा। और 45 घंटे पूनम इसलिए खास क्योंकि अन्न का भी उन्होंने त्याग किया, फलाहार पर इस समय वो है।
हम्म
और ये कहा जाता है कि जब आंतरिक तौर पर आपको अपनी ऊर्जा को और ज्यादा बढ़ाना होता है और ऊर्जा के जरिए जब अपनी मानसिक स्थिति को भी, क्योंकि देखिए लगातार चुनावी दौरे उनके चलते रहे, कितनी मेहनत की होगी इसकी कल्पना भी हम नहीं कर सकते, लेकिन 45 घंटे के ध्यान के बाद अब ये मानकर चल सकते हैं कि प्रधानमंत्री एक बार जब फिर से चुनावी रण में उतरेंगे और चार तारीख की तैयारी क्या हो सकता है, इसे कह सकते हैं तीसरी बार की तैयारी अगर वो करते हैं, जैसे भारतीय जनता पार्टी की भाषा है, तो ऊर्जा से लबरेज और ज्यादा नजर आएंगे, जिस ऊर्जा के लिए उन्हें जाना जाता है।
हम्म और योग को हमेशा बढ़ावा देते हैं। बहुत जल्द एक बार फिर से इसी जून के महीने में योग दिवस मनाया जाएगा, लेकिन उससे पहले भी अनुलोम विलोम करते नजर आए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
जी।
अभी जो तस्वीरें निकल कर आई है सोशल मीडिया पर छाएंगी, विपक्ष कहेगा कि आखिर मोदी जी तो लीन है, लेकिन ये कैमरे के सामने तस्वीरें क्यों?
हम्म।
लेकिन फिर भारतीय जनता पार्टी भी कहती नजर आएगी, जैसे कि वो हमेशा कहती है कि विपक्ष को प्रूफ चाहिए होता है। खैर, ये दूसरा डिस्कशन हो गया, लेकिन ये अपने आप में इसलिए खास क्योंकि बीजेपी कहती है कि पहले दफा नहीं है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस तरह से साधना में नजर आए हैं।
हम्म।
वो जब सियासत से जुड़े नहीं थे उससे पहले भी इस तरह से मेडिटेशन, ध्यान, भगवान में आस्था, ये सब उनका सिलसिला जारी था। लेकिन इसमें भी जयती खास तस्वीर नजर आई थी जब हम तब भी जिक्र कर रहे थे, जब ये सामने आया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साधना में लीन होने के लिए जाएंगे।
हम्म। जी।
इसमें खास ये था कि स्वामी विवेकानंद की मूर्ति पर वो पुष्प चढ़ाते नजर आए।
हम्म।
यहीं से शुरुआत हुई थी विकसित भारत की परिकल्पना की, और एक बार फिर से वही राष्ट्रवाद का मुद्दा है, क्या वो परिपूर्ण होता नजर आएगा? नरेश जी, आपसे मैं जवाब लेना चाहूंगी, तस्वीरों में आप भी देख पाए।
बिल्कुल, देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हर लाइन, चाहे वो बोलते हैं या उनकी हर भाव भंगिमा, जो बिना बोले वो एक संदेश पहुंचाने की कोशिश करते हैं। और तब जब देश में चुनाव हो रहे हैं, अंतिम चरण का चुनाव है, और वहाँ पे जहाँ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद खड़े हैं, तो मौन रह के भी बहुत कुछ कहा जा रहा है, क्योंकि जो तस्वीर हम दिखा रहे हैं ये तमाम तस्वीरें सोशल मीडिया पे भी वायरल है। और कहा यह जाता है, अभी हमने अजय राय को सुना था कि अगर ध्यान करना था तो गंगा के किनारे करते, और ये कर रहे हैं समुद्र के किनारे जहाँ कन्याकुमारी है। देखिए, नरेंद्र मोदी जो कुछ करते हैं उसके पीछे एक पूरी उनकी सोच होती है और एक ये कह सकते हैं कि बिना सोचे समझे, बिना कोई आगे की भविष्य को देखे कोई फैसला नहीं लेते। आपने देखा होगा कि चुनाव प्रचार, चूँकि ये तमाम चीज़ें चुनाव से जुड़ी हुई है इसलिए हम चर्चा कर रहे हैं, चुनाव प्रचार में भी उनका फोकस है वो दक्षिण रहा था, क्योंकि दक्षिण वो जगह है जहाँ पे भारतीय जनता पार्टी कमज़ोर रही थी और जो 400 पार नारे की बात करें तभी संभव हो पाएगा भाजपा के लिए जब दक्षिण में कुछ मिले, क्योंकि जहाँ उत्तर भारत की बात करें वहाँ पे तो मैक्सिमम सीटें भाजपा ने जीती हुई है,
हम्म। हम्म।
जी।
उसके बाद भी 303 का स्कोर उनका हुआ था। तो अगर उसको प्लस करना है ये तभी संभव हो पाता है जब दक्षिण से उनको अच्छी सफलता मिले। इसी कारण से उनका जो चुनाव प्रचार है, 200 से अधिक उन्होंने जो सभाएं की या रोड शो की।
लेकिन लेकिन नरेश जी, एक एक सवाल मेरा ये भी है कि जो तस्वीरें अभी हम दिखा रहे हैं वो है तो खूबसूरत, एक ऐसा लग रहा है जैसे हम कोई डॉक्यूमेंट्री देख रहे हैं।
देखिए, चाहे बाबा विश्वनाथ के दर पे जाते हो या राम मंदिर में जब ये कह सकते हैं कि बिल्कुल साष्टांग प्रणाम करते हैं, ये तमाम वो तस्वीरें हैं जो उनको चाहने वाले, उनको फॉलो करने वाले,
जी।
हम्म।
या ख़ासकर हम बात करें सनातन को समझने वाले, सनातन को मानने वाले, उनके लिए खूबसूरत तस्वीरें हैं और वो उनको रुचि से देखते हैं।
जी।
क्योंकि अगर हम इस चुनाव को भी देखें तो ये चुनाव भी कहीं ना कहीं इसके इर्द गिर्द था। देखिए, राम मंदिर में दर्शन करना, अयोध्या में रोड शो करना, बनारस जाना, बनारस में रोड शो करना, और ख़ास बात देखिए कि इनका चुनाव उत्तर प्रदेश में है, बनारस में है, लेकिन ये बैठे हैं दक्षिण में।
जी।
हम्म।
ठीक है, तो आप समझ लीजिए कितना इनके नज़रिए से कि कितना इनको आत्मविश्वास है, कितना भरोसा है कि बनारस की जनता तो उनके लिए फैसला कर चुकी है। अब इंतज़ार 4 जून का है और संभवतः 4 जून से पहले जो अभी अनुराग ठाकुर ने कहा था कि जब प्रधानमंत्री आएंगे तो एक नई ऊर्जा के साथ आएंगे, शायद वही ऊर्जा उनको वो प्राप्त करने के लिए ये ध्यान चल रहा होगा।
हम्म।
अनुलोम विलोम की आपने बात की, ये बात सही है कि जो भारत देश है इसने ही योग की शिक्षा पूरी दुनिया को दी और पूरे विश्व में योग दिवस मनाया जाता है और योग दिवस आने वाला भी है इसी महीने।
जी।
तो और उसमें हम देखते हैं कि न केवल प्रधानमंत्री बल्कि सभी जो दलों के नेता है वो कहीं ना कहीं योग करते नजर आते हैं, क्योंकि ये दलगत राजनीति से ऊपर है।
इक्कीस तारीख जी।
तो
नरेश जी, नरेश जी, ये जो अपन आपने बात करी नरेंद्र मोदी की, ये जो विवेकानंद टेंपल पे इन्होंने जो समाधि रामकृष्ण मिशन से जुड़ा ये वो माना जाता है, तो कहीं ये कहीं ना कहीं बंगाल में भी तो मैसेज देने की तैयारी नहीं है।
पश्चिम बंगाल की, पश्चिम बंगाल के चुनाव की तरफ शायद पंकज जी आप इशारा कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, तो ये स्ट्रैटेजी बीजेपी की बड़ी खास होती है, इसलिए कहा जाता है।
हाँ, क्योंकि तृणमूल तृणमूल कांग्रेस लगातार रामकृष्ण जो मिशन है उसके ऊपर ये कह के प्रहार करती रही है कि वो भाजपा के पक्ष में पश्चिम बंगाल में काम कर रहा है।
हम्म।
तो क्या विवेकानंद टेंपल पे जाकर इस तरह का ध्यान लगाना वो उस मैसेज एक राजनीतिक मैसेज तो नहीं है इसमें कोई?
देखिए, आज जो नौ सीटों पे चुनाव हो रहे हैं पश्चिम बंगाल की, उन सीटों में ये सीटें या ये जगह वो है जहाँ पे आपने परमहंस की बात की है, उनसे लोगों का जुड़ाव रहा है, वहाँ एक मुद्दा रहा है। तो उस पर जो बयानबाजी हुई थी, जिस तरह से मुद्दा बना था कि कहीं ना कहीं चूंकि विवेकानंद और राम परमहंस ये एक दूसरे के उनका जुड़ाव रहा है, उनका एक
जी
पूरक है।
रिलेशन रहा है। तो अब विवेकानंद के माध्यम से भले ही मैंने कहा ना कि प्रधानमंत्री कुछ भी करते हैं, बोलते हैं या न बोलते हैं, उनके पीछे उनके एक ध्येय के बिना नहीं होता। भले ही दक्षिण में हो लेकिन संदेश बंगाल तक उनका जा रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। क्योंकि जो लोग चाहे टीवी के माध्यम से देख रहे हैं या सोशल मीडिया के माध्यम से देख रहे हैं, उसके मायने निकालते हैं कि प्रधानमंत्री अगर कुछ कर रहे हैं तो उसके मायने क्या है, तो प्रधानमंत्री अगर ध्यान योग में है तो उसके मायने क्या है, अगर वो माला जप रहे हैं तो क्या क्या गिन रहे हैं।
हम्म। लेकिन नरेश जी, खास बात तो ये है क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिस जिस जगह पहुंचे, अक्सर बातों में तो हम सुनते हैं कश्मीर से कन्याकुमारी, लेकिन अब कन्याकुमारी जब पहुंचे हैं तो ये तो यकीनन कह सकते हैं सेफली कि कन्याकुमारी का जो टूरिज्म है वो पूरे परवान पर चढ़ेगा, जिस तरह से लक्षद्वीप पहुंचे थे और बॉयकॉट मालदीव वहां पर हो गया था। पंकज जी और नरेश जी ने दोनों ने प्रतिक्रिया दी इस तस्वीर पर। दिनेश जी भी इस तस्वीर को देख रहे थे। दिनेश जी, एक छोटा सा कॉमेंट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ध्यान वाली तस्वीर पर आपका भी मैं चाहूंगी।
जी देखिए, प्रधानमंत्री मोदी के इस ध्यान पर आज मतदान के दिन ध्यान नहीं जाता।
हम्म।
मेरी कई जानकारों से बात हुई कि कांग्रेस प्रधानमंत्री और बीजेपी की रणनीति में ट्रैप हो गई। इलेक्शन कमीशन को उनकी खबरें रोकने और लाइव टेलीकास्ट करने जैसा स्टेप नहीं उठाना था और तमिलनाडु की कांग्रेस इकाई अदालत में भी इसके खिलाफ गई है, लेकिन ये गलत रणनीति थी। ऐसा जानकारों को कहना है कि कांग्रेस इस नॉन इश्यू को इश्यू बना दिया
जी।
जी
और पूरा कह सकते हैं कि इसको नुकसान हुआ। बाकी के छह फेज के चुनाव थे तो इस तरह की गलतियां अपोजिशन से नहीं हुई, लेकिन आखिरी चरण में कांग्रेस ने इस मुद्दे पर ज़्यादा ध्यान दिया, ज़्यादा अटैक किया, उसका खमियाजा कहीं ना कहीं कांग्रेस को हुआ और एक गलत रणनीति कांग्रेस की थी कि उन्होंने इसको टारगेट किया।
हम्म। हम्म।
ठीक है, ठीक है दिनेश जी, विस्तार से आगे भी चर्चा जारी रहेगी और।